नारियल तेल में ये दो चीज़ें मिला करके लगाइए, इतना ग्लो, इतना निखार आएगा कि आपको फिर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कोई महंगा सिरप लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई महंगी क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं है। एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ हैं इस रेमेडी में, साथ ही साथ ग्लो का खजाना है, ब्राइटनेस का खजाना है, स्किन के पोर्स को भी टाइट करता है, टैन हटाता है और आपकी स्किन को गोरा बनाता है, आपकी स्किन के दाग धब्बे भी दूर करता है और स्किन इतनी फर्म, इतनी ब्यूटीफुल हो जाती है, रेडिएंट हो जाती है कि सब पूछने वाले हैं कि आजकल क्या कर रहे हो। <laughs> तो मैं आपको बताती हूँ कि करना क्या है। आपको लेना है coconutoil. Coconutoil वर्जिन लेंगे, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है आपके पास तो नॉर्मल जिस भी ब्रांड का आपके पास है वो यूज़ कीजिएगा। coconutoil की ना कई सारी खूबियां हैं जो मुझे बड़ी पसंद हैं। चाहे आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, नॉर्मल है या सेंसिटिव है, ये सभी स्किन टाइप्स को इजीली सूट कर जाता है। दूसरी चीज़, coconutoil आपके स्किन के ऊपर जो सन एक्सपोजर की वजह से डैमेज हो रहा है, चाहे वो टैनिंग है, चाहे वो मेलाज्मा है, चाहे वो पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स है, उनको दूर करता है। तो सन एक्सपोजर की वजह से रोजाना हमारी स्किन एजिंग की तरफ बढ़ती है, तो वो उसकी मरम्मत करता है ये coconutoil. तीसरी चीज, coconutoil क्या करता है, आपकी स्किन की डीप पोर क्लेंजिंग करता है। It's a best cleanser, you know. Double cleansing मैंने कई वीडियोस में आपको बताया कि sometimes I do double cleansing, जब मुझे लगता है कि मेरे पोर्स बहुत ही ज्यादा सीबम से भर चुके हैं और डर्ट एंड डस्ट उनमें पूरी तरह से भर चुकी है, तो मैं डबल क्लेंजिंग करती हूँ। पहले coconutoil से करती हूँ, उसके बाद फेस वॉश से करती हूँ, तो स्किन एकदम से ब्राइट हो जाती है, रेडिएंट हो जाती है। तो ये क्लेंजर का भी काम करता है। चौथी चीज, coconutoil क्या करता है, आपकी स्किन के एजिंग प्रोसेस को डिले कर देता है, क्योंकि इसमें मीडियम चेन फैटी एसिड्स होते हैं जो कि आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट हो जाते हैं इजीली और आपकी स्किन को वो न्यूट्रिशन देते हैं जो उसे चाहिए। तो बहुत बहुत ब्यूटीफुल रिजल्ट देता है और बहुत अच्छी बात है, सबको सूट कर जाता है। तो मैंने लिया है यहाँ तकरीबन एक चम्मच coconutoil. इस coconutoil में जो दूसरा इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे वो है कॉफ़ी। कॉफ़ी क्या करती है, कॉफ़ी एक तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा देती है स्किन पे, और रोज़ लगाओगे, रोज़ ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा तो आप सोच सकते हो कि आपकी स्किन का ग्लो कहाँ जाएगा। दूसरी चीज़, कॉफ़ी क्या करती है, जितने भी दाग धब्बे हैं उन सबको धीरे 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 लाइटन करती जाती है। तीसरी चीज़, कॉफ़ी क्या करती है, आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट हो करके आपकी स्किन को झुर्रियों से बचाती है। You know, anti ageing properties होती हैं कॉफ़ी में। और जितना भी अगर आपके डार्क सर्कल्स हैं या फिर अनइवन स्किन टोन हो गई है, लिप्स ब्लैक हो गए हैं, आप कॉफ़ी लगाना शुरू कर दीजिए, आप देखेंगे कि जल्दी से वो प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। तो कोई भी ब्रांड की कॉफ़ी जो भी आपके पास है लेंगे कितनी लेंगे? आधा छोटा चम्मच, बस, इससे ज़्यादा की ज़रूरत हमें नहीं है, इतनी ही काफ़ी है। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारे coconutoil में। बहुत अच्छे से मिक्स किया। अब इसे और पावरफुल बनाने के लिए जो थर्ड इंग्रेडिएंट मैं यूज़ करती हूँ वो है ये लेमन, जो कि विटामिन सी का खजाना है। मेरे चेहरे के सारे दाग धब्बे इस लेमन ने दूर किए हैं। नेचुरल ब्लीच है जी। आपकी स्किन चाहे कितनी ही डल और डिहाइड्रेटेड क्यों ना हो रही हो और कालापन छा गया हो स्किन पर, टैन से भर गया हो स्किन आपका, तो ये लेमन का टुकड़ा आपके बहुत काम आने वाला है। तो बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ 15 से 20 बूंदे लेमन जूस की मैं इसमें डाल देती हूँ और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये हमारा एक इतना पावरफुल सोल्यूशन है ये कि आपकी स्किन पर जो भी इश्यूज हैं वो सब दूर करने में सक्षम है, ठीक है। और महंगे से महंगे फेशियल से बेहतर रिजल्ट्स आपको ये ला करके देता है। यकीन नहीं आ रहा है अभी भी, then give it a try, कोई नुकसान नहीं होगा इसका, ठीक है। एक बार ट्राई कर लो, आपको 100% यकीन आ जाएगा। आप ये नुस्खा और भी अपनी फ्रेंड्स को बताओगे। ये आपने ले लिया हाथ में, इसको फेस पे अप्लाई करेंगे। इंस्टेंट रिजल्ट देता है ये। एक बार बस मसाज करनी इससे बनती है। मसाज कैसे करनी है, कौन-कौन से स्टेप्स हैं, वो भी सारे मैं बताऊंगी, तो वीडियो को यहाँ बंद मत करना कि रेमेडी पता चल गई है। मसाज भी ढंग से करना, बिकॉज अगर गलत मसाज करोगे तो रिजल्ट उल्टा आता है, फिर स्किन लूज होनी शुरू हो जाएगी। तो सही तरीके से मसाज करनी स्किन पे बहुत बहुत ज़रूरी है। तो अच्छे से पहले ही आपने अप्लाई कर लिया, राइट, लगा लिया। ये काम आप या तो रात को सोने से पहले कर लें और ये लगा के भी सो सकते हो, वैसे कोई नुकसान नहीं है। या फिर आप, अ, सुबह जब आपके पास थोड़ा टाइम होता है स्किन केयर का, नहाने से पहले या नहाने के बाद, जब भी you know ये काम करें, अमेजिंग अमेजिंग रिजल्ट्स आपको मिलने ही है, ठीक है। अच्छे से लगा लिया। अब आप सबसे पहले फेस पर टैपिंग करेंगे ताकि थोड़ा सा ये आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट होना शुरू हो जाए। टैपिंग करेंगे तो पेनिट्रेशन अच्छा होता है आपकी। कोई भी रेमेडी अगर आप लगा रहे हो या कोई क्रीम लगा रहे हो, तो कोई सिरम लगा रहे हो, तो आप पहले टैपिंग करो। टैपिंग से ब्लड सर्कुलेशन भी होता है और वो क्रीम या सिरम या वो रेमेडी का असर दुगना आएगा आपके फेस पर, ठीक है। इस तरह से टैपिंग कर लो। उसके बाद आप यहाँ से शुरू करो, ठीक है। उसके बाद आपने शुरू करना है यहाँ से, चिन एरिया से, इस तरह से नक्कल से आप ऊपर की तरफ अपनी स्किन को लेकर के जाएंगे इस तरह से। इससे डबल चिन भी दूर होती है और आपकी जॉ लाइन जो है वो बहुत अच्छी दिखती है। फेस की शेप इंटैक्ट रहती है। कई लोगों की स्किन जब एजिंग की तरफ बढ़ती है तो यहाँ का सारा फैट यहाँ पर आने लगता है, जिससे ये एरिया बहुत बल्जी हो जाता है। तो आप इस तरह से ये स्टेप करेंगे तो वो एरिया बल्जी नहीं होगा। हर एक स्टेप जो मैं आपको बता रही हूँ टेन टेन टाइम्स करना है, राइट। उसके बाद हम गर्दन को ऊपर की तरफ इस तरह से मसाज देंगे, क्योंकि सबसे पहले जो रिंकल्स हैं वो आपकी गर्दन पर ही आते हैं और आपकी आंखों के नीचे आते हैं। ये दो एरियाज होते हैं जहाँ रिंकल्स सबसे पहले दिखते हैं, तो इनका बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब इस एरिया पर, आपके लिप्स के नीचे के एरिया पर इस तरह से आप सेंटर से लेके साइड में इस तरह से स्ट्रेच करेंगे स्किन को। देन हम लिप्स से लेंगे और लिप्स से चाहे तो आप दो फिंगर्स से कर लें, चाहे नकल से कर लें, जैसे आप कंफर्टेबल हैं, ऊपर की तरफ स्किन को इस तरह से टक इन करेंगे। नोज़ के साइड से आप चीकबोन के नीचे आते हुए और फिर ऊपर लेके जाएंगे आईज के साइड में। ये अमेजिंग रिजल्ट्स, मज़ेदार रिजल्ट्स मिलेंगे। कुछ ही दिनों में आप देखोगे कि आपकी स्किन के ना दस बारह साल कम हो गए हैं, ऐसा आपको फील होगा। देन हम आईज के नीचे से लेंगे ताकि हमारे आई रिंकल्स भी दूर हो सके, बाहर की तरफ इस तरह से। आईब्रोज पर आप इस तरह से पहले पिंचिंग करेंगे, जिससे कि आपकी आईज भी अपलिफ्ट होंगी, जिनकी धसी आईज की प्रॉब्लम है, ड्रूपी आईज की प्रॉब्लम है, सैगिंग आईज की प्रॉब्लम है, वो दूर होगी और साथ ही साथ आपका फोरहेड भी अपलिफ्ट होगा। और उसके बाद आप फोरहेड पर सेंटर से इस तरह से ऊपर की तरफ स्ट्रेच करेंगे, फिर साइड से और फिर और साइड से। ये सारे स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं। और इसके बाद लास्ट में ये, ये भी स्टेप आपको दस बार करना है। इससे आपकी पूरे के पूरे फेस की जो स्किन है वो टाइट होती है। एंड देन लास्ट में pressure points to relax your face. ये प्रेशर पॉइंट्स हैं, ध्यान से देख लीजिए। आप ये मसाज करके सो भी सकते हैं, रात को कर रहे हो तो, और दिन में अगर ये मसाज कर रहे हो तो इसे लगा रहने देना है आपने अपने फेस पर तकरीबन आधे घंटे के लिए। आपकी ब्यूटीफुल सी मसाज है जो coconutoil को अपना करके और इसमें ये दो चीज़ें मिला करके आप कर सकते हो। सच में अमेजिंग अमेजिंग नुस्खा है ये अपनी beauty को निखारने का, संवारने का।
अब बताती हूँ coconutoil से आप फेशियल कैसे कर सकते हो।
वेल, आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बिना पैसे का, बिना खर्चे का, बिना बहुत ज्यादा एफर्ट्स का coconut oil facial. Coconut oil को गर्म करके यू नो अपने फेस पर मेरे बताए तरीके से लगा लेना और ये फेशियल कमाल धमाल करेगा आपके फेस पर, आपकी स्किन को रिंकल फ्री बनाएगा, jhurriyan इरेज कर देगा, आपकी स्किन को चमकाएगा चमकाएगा, दाग धब्बे छुपाएगा और टैन तो पूरा गायब होने वाला है। तो जल्दी से देख लीजिए फेशियल कैसे करना है, क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी और I am sure कि सारी चीजें आपके घर पर अवेलेबल हैं इसी समय भी, मेरे साथ साथ भी ये फेशियल आप कर सकते हो। तो फेशियल का फर्स्ट स्टेप है क्लेंजिंग। क्लेंजिंग के लिए कुछ नहीं लेना, सिर्फ दूध लेना है। दूध आप सबके घर में होगा तो रॉ मिल्क ले लेना या फिर उबला हुआ ठंडा किया हुआ दूध ले लेना है और कॉटन बॉल इस तरह से उसमें डिप करनी है, अपने फेस को अच्छे से डीप क्लीन कर लेना है दूध से। दूध में जो लैक्टिक एसिड है वो आपकी स्किन के पोर्स को क्लीन करेगा, इस फेशियल के लिए आपकी स्किन को तैयार करेगा। वेल, फेशियल में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, मेरे वीडियोस अगर आपको पसंद आते हैं, उनसे आपको फायदा मिलता है तो प्लीज लाइक जरूर किया कीजिए, मुझे मोटिवेशन मिलती है इससे ढेर सारी आपके लिए नए नए वीडियोस लाने की। और अगर आपने ऑलरेडी लाइक कर दिया है वीडियो को तो आपको मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार, ढेर सारी दुआएं दिल से, I am sure मेरी दुआएं आप तक जरूर पहुंचती हैं। क्लेंजिंग करने के बाद स्क्रबिंग भी करनी है और पैक और क्रीम ये टू इन वन मैं बना रही हूँ, इसीलिए थ्री स्टेप प्रोसेस है, ये फोर स्टेप प्रोसेस नहीं है इस फेशियल का। तो पैक और क्रीम बनाने के लिए coconutoil तो ऑब्वियसली चाहिए ही, क्योंकि वो इसका मेन इंग्रेडिएंट है। साथ ही साथ हमें चाहिए धनिया। जी हाँ, ग्रीन धनिया बहुतायत में मौजूद है, सबके घर में होगा। सर्दियों में तो धनिया की भरमार होती है, गार्निशिंग के लिए यूज करते हो, लेकिन यही धनिया आपको बता दूं स्किन को ब्राइटन अप करता है, नेचुरल ब्लीच का काम करता है, आपकी स्किन के दाग धब्बों को दूर करता है, ब्लेमिशेस को हटाता है और झुर्रियों को भी खत्म करने का काम करता है। इसे नेचुरल बोटॉक्स कहा जाए तो कुछ अतिशयोक्ति नहीं होगी, बिकॉज सच में ये वही काम करता है। तो धनिया लिया तकरीबन एक बंच एंड उसको आपने अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि जितनी भी मिट्टी है या इम्प्योरिटीज है वो दूर हो जाए। एंड इस धनिया को फिर आप पीस लेंगे, मिक्सी के जार में डालिए, पीस लीजिए। पीसने में दिक्कत हो तो दो से तीन चम्मच इसमें रोज वाटर डाल लीजिएगा, इस तरीके का पेस्ट मिल जाएगा। पेस्ट को आप छान लेंगे। ये जो धनिए का जूस है इसको हम अलग रखेंगे, क्रीम और पैक के लिए यूज आएगा ये। और जो ऊपर बचा हुआ इसका पल्प है उससे हम स्क्रब तैयार करेंगे। तो करना क्या है, ये पल्प जो है धनिए का उसे आप एक बाउल में शिफ्ट करेंगे और उसमें आप ऐड करेंगे एक चम्मच चीनी। चीनी में नेचुरल ग्लाइकोलिक एसिड होता है और ये बहुत अच्छे से माइल्डली स्क्रब करती है आपकी स्किन को और साथ ही साथ आपकी स्किन की ग्लो को वापस लाती है।
और अगला इंग्रेडिएंट है हनी, यानी कि शहद। एक चम्मच के करीब शहद ऐड कर रही हूँ। सब चीजों को मिक्स कर लेंगे। इसे दो से तीन मिनट के लिए रखिएगा, उसके बाद इसे अपने फेस पर अप्लाई करना है आपने और स्क्रब करना है। दो से तीन मिनट के लिए रखने का कारण यह है कि चीनी जो है उसके ग्रैन्यूल्स थोड़े से थिन हो जाएंगे, जिससे आपके फेस पर वो बहुत अच्छे से स्क्रब कर पाएगी। तो इस तरह से अप्लाई किया अपने नोज के आसपास, अपने चिन के आसपास बहुत अच्छे से आपने स्क्रबिंग करनी है। पूरे फेस पर अप्लाई करना है, कानों को बिल्कुल नहीं भूलना है, गर्दन को बिल्कुल नहीं भूलना है। और अच्छे से तीन से चार मिनट के लिए मसाज कीजिए, इससे स्क्रबिंग हो जाएगी, ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स निकल जाएंगे, टैन निकल जाएगा और चेहरा बहुत बहुत ब्यूटीफुल लगेगा आपका स्क्रब करने के बाद ही। अब बारी आती है थर्ड स्टेप की। जो थर्ड स्टेप है वो क्रीम कम पैक दोनों है, मतलब क्रीम का भी काम करेगा और पैक का भी काम करेगा, तो एक ही चीज से दोनों काम हो जाएंगे। करना क्या है, आपको लेना है दो चम्मच गरम नारियल तेल। ठंडा लोगे तो इस टाइम पे तो जम जाएगा वो, इसलिए थोड़ा सा गरम कर लेना उसको। दो चम्मच नारियल तेल लेंगे, जिस भी ब्रांड का, जिस भी क्वालिटी का नारियल तेल आपके पास है वो यूज करेंगे। नारियल तेल में होता है विटामिन ई और विटामिन ए, ये आपकी स्किन को पोषित करता है, साथ ही साथ नेचुरल क्लेंजिंग एजेंट है। स्किन पे जितनी मर्जी टैन हो रखी है उसको दूर करता है नारियल तेल, और आपकी स्किन को प्रदूषण के प्रभाव से भी बचाता है, साथ ही साथ स्किन में ग्लो लेकर के आता है। तो इस नारियल के तेल में अब मैं जो दूसरा इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ वो है एलोवेरा जेल। सबके घर में होगा, प्लांट वाला भी ले सकते हो और अगर कोई आपके पास मार्केट वाला पड़ा वो भी ले सकते हो। तकरीबन दो ही चम्मच हम इसमें एलोवेरा जेल ऐड कर देंगे। एलोवेरा जेल आपकी स्किन के पीएच बैलेंस को भी मेंटेन करेगा। अगर आप वेकेशन से आए हो या फिर स्किन का बहुत टाइम से आपने ध्यान ही नहीं रखा और स्किन बहुत ही ज्यादा बेजान हो रखी है, तो उसमें जान फूकता है एलोवेरा जेल, बिकॉज ये स्किन सेल रीजनरेशन प्रोसेस को बूस्ट अप कर देता है और साथ ही साथ आपकी स्किन के ब्लेमिशेस को भी रिड्यूस करता है। एंड जो थर्ड इंग्रेडिएंट, हमने ये धनिया का जूस बना के रखा था, तीन से चार चम्मच वो इसमें मिक्स कर देंगे अच्छे से। इस तरह की कंसिस्टेंसी आप देखिए आ जाएगी। अब जो अगला इंग्रेडिएंट हम यूज कर रहे हैं वो है चावल का आटा। चावल का आटा रंग निखारने का काम करता है, चावल का आटा ग्लो लेकर के आता है, चावल का आटा स्किन को टाइट भी करता है। अगर चावल का आटा बाय चांस आपके पास नहीं है तो आप चावल घर में है उसको पीस ले सकते हो या फिर आप बेसन डाल सकते हो। बेसन भी नहीं है तो नॉर्मल गेहूं का आटा अगर आपके घर में है वो भी आप यूज कर सकते हो। चॉइस इज योर्स। इन तीनों ऑप्शंस में से कोई भी आप ऑप्शन यूज कर सकते हो। अगर मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा हो जाए तो थोड़ा सा आप ग्रीन जूस, जो हमारा धनिया का जूस है, वो दोबारा से ऐड कर सकते हो या रोज वाटर ऐड कर सकते हो। तो इस तरीके का ये ग्रीन पैक कम क्रीम हमारी बन करके रेडी हो गई है। इसे फेस पे अप्लाई करना है।
पूरे फेस पे, गर्दन पे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। फिर मसाज करनी है आपने तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए और उसके बाद एक लेयर और लगा लेंगे अपने फेस पर, अच्छे से कोटिंग कर लीजिए और 20 मिनट के लिए आपने छोड़ देना है। ब्रश से लगाएं या फिंगर से लगाएं, चॉइस इज योर्स, जैसे भी लगाएं। 20 मिनट के लिए इसे छोड़ेंगे। 20 मिनट के बाद अगर आपके यहाँ इतनी सर्दी नहीं है तो सूख जाएगा ये, लेकिन अगर सर्दी है जैसे कि मेरे यहाँ है, बिल्कुल नहीं सूखा है, तो मैं इसे स्पून की हेल्प से रिमूव कर लूंगी इस तरीके से। And you can see the results, you can see the glow, you can see the brightness, कितना अच्छे से निखार इसने मेरी स्किन पर ला करके दिखा दिया है। फेस को वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद भी ये ग्लो कहीं जाने नहीं वाला है, बिकॉज ये जो रेमेडी है चाहे सिंपल सी लग रही है, लेकिन इसके जो नतीजे हैं वो बहुत बहुत स्पेशल हैं। तो बिल्कुल आपने ट्राई करना है। आई एम श्योर कुछ लोगों ने तो मेरे बताने के साथ साथ ट्राई कर भी लिया होगा, और अगर नहीं किया तो आज या कल में ट्राई कर लेना और रिजल्ट्स कैसे मिले जरूर मुझे बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है। वेल, ये फेशियल सभी स्किन टाइप्स को सूट करेगा। आप चाहे 16 साल के हो, 20 साल के हो, 25 साल के हो, 30 के हो, 40 के हो, 45 के हो, 60 के हो, सबकी स्किन में एक ब्यूटीफुल निखार लेकर के आएगा ये फेशियल। और चाहे ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन है, ड्राई है, नॉर्मल है, सबकी स्किन को सूट करेगा। और दूसरी बात, इसे मेल भी कर सकते हैं। कई लोग मुझसे पूछते हैं कि पूजा बच्चों का रंग कैसे निखारे, उनका रंग साफ नहीं हो रहा है या पहले अच्छा था अभी सांवलेपन की तरफ जा रहा है, तो बच्चों को भी ये आप लगा सकते हो और उनके भी चेहरे में उतना ही निखार आएगा। तो कम्प्लीटली सेफ रेमेडी है ये, कम्प्लीटली सेफ फेशियल है ये। इसको आप हफ्ते दर हफ्ते जैसे करते जाओगे ना तो आपकी स्किन पर इतना निखार आएगा, सब पूछने वाले हैं कि आजकल क्या यूज कर रहे हो। मतलब मुझे उस दिन बिल्कुल भी यकीन नहीं हुआ कि मेरी जो झुलसी हुई स्किन थी सन टैन से और बुरा हाल था, उसको इसने सिर्फ 20 मिनट में इतना ब्यूटीफुल बना दिया था। तो ट्राई करना बिल्कुल बनता है। ये था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, नहीं किया तो अभी कर देना। और मैं आपसे मिलूंगी एक अमेजिंग से वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा। Bye bye.